Hi everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है Study With Comfort में। और आज के लेक्चर में हम लोग the relational turn in international relation को समझने वाले हैं। एक इंपॉर्टेंट की कंसेप्ट है International Relation का जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा टफ है, बट मैं कोशिश करूंगी कि इसको ईजी तरीके से आपको समझा पाऊँ। ओके, तो आप यहाँ पर ना कंसेप्ट को समझने की कोशिश करिएगा, रट्टा लगाने की कोशिश नहीं करना है, आपको समझने की कोशिश करना है। बहुत सारे आ, यहाँ पर मैंने हैंड रिटन नोट्स लिए हैं जिससे कि आप इस इस पूरे कंसेप्ट को मैं और सिंपलेस्ट बना सकूँ। तो वीडियो को मैं डिटेल में शुरू करूँ इससे पहले हम्बल रिक्वेस्ट है गाइस, अगर आप आ, अब पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल में आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करिएगा जहां पर आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं मेरे साथ। इंस्टाग्राम की लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो वीडियो को या मतलब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, ये थोड़ा सा मेरे लिए डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि काफ़ी हार्ड वर्क लगता है गाइज़। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, इससे थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा मुझे। Thanks for all the love and support जो ऑलरेडी आप मुझे दे रहे हैं। So relational turn in international relation की अगर हम बात करें तो एक तरीके से ये शिफ्ट है इस हमारी जो ये पूरी International Relation की डिसिप्लिन है, एक सब्जेक्ट है जो, राइट, इसमें एक शिफ्ट है, एक चेंज है, एक डिपार्चर है इसके ट्रेडिशनल वे से नए न्यू तरीके में। जैसे सिंपल सा होता है, आप एक ओल्ड स्टाइल होती है, सिंपल समझते हैं, एक ओल्ड स्टाइल होती है, राइट, फिर यहाँ से डिपार्चर करके एक शिफ्ट करके आप कुछ नए तरीके अपनाते हैं, रेनोवेट करते हैं, न्यू स्टाइल अपनाते हैं। ओके, तो इसी तरीके से International Relation को कुछ ट्रेडिशनल तरीके से पढ़ा जा रहा था, समझा जा रहा था, ट्रेडिशनल तरीके से रिसर्च की जा रही थी। तो जो रिलेशनल टर्न है ना, ये यहाँ पर ये एक तरीके से डिपार्चर था इस ट्रेडिशनल स्टाइल से, ओल्ड स्टाइल से न्यू स्टाइल में। जैसे आप एक पुराना घर होता है, हम उसे रेनोवेट करके, उसमें कुछ डिज़ाइन चेंज करके, कलर चेंज करके, उसकी थीम चेंज करके एक उसको नया लुक देते हैं, नए ज़माने के हिसाब से, रेलेवेंट बनाने के हिसाब से। तो इसी तरीके से International Relation की जो स्टडी की जा रही थी कुछ ओल्ड स्टाइल में की जा रही थी, ट्रेडिशनल वे पे किया जा रहा था। अब जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल अगर हम लें ताकि आपको बेटर समझ में आए कि जो ट्रेडिशनल तरीका था International Relation को समझने का, वो स्टेट सेंट्रिक अप्रोच था। स्टेट सेंट्रिक अप्रोच का मतलब ये है कि International Relation में जब भी स्टडी किया जाता था तो वहाँ पर स्टेट को एक यूनिट ऑफ एनालिसिस माना जाता था। स्टेट मतलब कंट्रीज। तो International Relation में जो डिफरेंट कंट्रीज हैं उनके बीच के क्या रिलेशनशिप हैं, कंट्रीज आपस में कैसे इंटरैक्ट करती हैं, उनके बिहेवियर्स क्या हैं, इस चीज़ का स्टडी किया जाता था। तो ये क्या था, ट्रेडिशनल वे था, ओल्ड स्टाइल थी International Relation को समझने का, पढ़ने का और रिसर्च करने का।
तो इसमें एक शिफ्ट देखने को मिलेगी इस रिले जिसे रिलेशनल टर्न कहा गया, एक डिपार्चर देखने को मिलेगा इस ओल्ड स्टाइल से न्यू स्टाइल की तरफ। अब जब न्यू स्टाइल आएगा तो ये सिर्फ स्टेट सेंट्रिक नहीं रहेगा, स्टेट का ही स्टडी नहीं किया जाएगा, यहाँ पर जो नॉन स्टेट actors हैं, अब नॉन स्टेट actors क्या हैं, जैसे कि बहुत सारे सिविल सोसाइटीज़, हमारे जो एनजीओज होते हैं, इंडिविजुअल्स ग्रुप्स होते हैं, मल्टी जो मल्टीनेशनल कारपोरेशंस ग्रुप्स होते हैं, बहुत सारी सोसाइटीज़ होती हैं, उनका भी स्टडी किया जाएगा कि ये जो नॉन स्टेट actors हैं ये कैसे International Relation में ऑपरेट करते हैं, इनकी पावर डायनामिक्स क्या है, ये कैसे इन्फ्लुएंस कर रहे हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को। एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको ये समझाने के लिए कि ओल्ड स्टाइल से न्यू स्टाइल में चेंजेस क्या आए। ओके, तो दिस रिलेशनल जो टर्न है represents a shift in focus within the discipline towards understanding the role of relationship and interaction between the actors, different actors, वो स्टेट actors हो सकते हैं, नॉन स्टेट actors हो, हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें। आपको state actors and non state actors में डिफरेंस समझ में आ गया ना। स्टेट actors जो कंट्रीज होती हैं, नॉन स्टेट actors हमारे जो NGOs, civil societies and X Y Z, ये सारी चीज़ें होती हैं। ओके, अब इसका इमरजेंस क्यों हुआ? तो भाई ये देखा गया कि जो ट्रेडिशनल स्टाइल थी, जो ओल्ड स्टाइल थी International Relation को समझने का, पढ़ने का, रिसर्च करने का, उसकी कुछ लिमिटेशंस थी। ये एक वन डायमेंशनल था एक तरीके से, या you can say that कि एक तरीके से एटॉमिस्टिक स्टडी किया जाता था, सिर्फ हम एक डायरेक्शन में ध्यान देते थे और उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से International Relation का स्टडी करते थे। लेकिन मॉडर्न टाइम पे क्या देखा गया कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स क्या है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, ये इतनी सिंपल नहीं है कि जितनी दिखती है। जैसे कि प्रेजेंट में इंडिया और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बायलैटरल रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, तो इसके पीछे बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फैक्टर्स हैं, बहुत सारे कारण हैं जो ये, जो इंडिया और यूएसए की बायलैटरल रिलेशन अच्छी हो रही है। ओके, तो हमें सिर्फ एक डायरेक्शन से नहीं देखना है, पॉलिटिकल इश्यूज नहीं देखना है, हमको अदर डायमेंशंस भी देखना है, non political issues, social issues, issues हो गए, इकोनॉमिक इश्यूज हो गए, या करंट जियोपॉलिटिक्स में चाइना का क्या एग्जिस्टेंस है वो हो गया। तो बहुत सारी मल्टीपल डायमेंशंस हैं जो ट्रेडिशनल अप्रोच या ओल्ड स्टाइल में नहीं था। तो relational turn in international relation क्या है कि हमें ट्रेडिशनल कंसेप्ट हैं जो IR को, उनको रिक्राफ्ट करने की ज़रूरत है।
रीक्राफ्ट करके मतलब हमें इसे मल्टी डायमेंशनल बनाने की ज़रूरत है, कई सारे डिफरेंट डिफरेंट एंगल से सोचने की ज़रूरत है। अब ट्रेडिशनल कंसेप्ट्स हम एक फॉर एग्जांपल ले लेते हैं डिप्लोमेसी या पावर का कंसेप्ट ले लेते हैं। ओके, तो पावर को पहले जनरली ट्रेडिशनल या ओल्ड स्टाइल में किस तरीके से डिफाइन करते थे? मिलिट्री पावर, फिर धीरे धीरे इकोनॉमिक पावर। अब आप देखोगे कि पावर को हम दो तरीके में समझते हैं, तीन तरीके से पर्टिकुलरली अगर देखा जाए। एक आपकी हार्ड पावर हो गई, एक आपका सॉफ्ट पावर हो गया, एक आपका स्मार्ट पावर हो गया। तो इस तरीके की पावर को हमने नए डायमेंशन से समझा। पहले ट्रेडिशनल वे पे हम इसे हार्ड पावर के एक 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 एटॉमिस्टिक वे पे समझते थे, हार्ड पावर कि आपके पास वेपन होने चाहिए, न्यूक्लियर वेपन्स होनी चाहिए, आपकी मिलिट्री स्ट्रांग होनी चाहिए, राइट, ये सारी चीज़ें। अब सॉफ्ट पेयर पावर जिसमें डिप्लोमेसी, कल्चर, राइट, ये सारी डायमेंशन आ गए, पीपल टू पीपल कंटेक्ट आ गया, आपकी कल्चरल वैल्यूज़ क्या हैं, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। ओके, तो ये हमें ट्रेडिशनल कंसेप्ट को रिक्राफ्ट करना है। ये ये क्या है? रिलेशनल टर्न है। इसी तरीके से जो रेगुलर प्रॉब्लम्स हैं International Relation की, उनको नए एंगल से इंटरोगेट करने की ज़रूरत है। जैसे कि हमें इंटरोगेट करना है रेगुलर प्रॉब्लम्स ऑफ IR का न्यू एंगल से। जैसे एक सिंपल सा हम लेते हैं, माइग्रेशन एक प्रॉब्लम है International Relation में, माइग्रेशन एक प्रॉब्लम है। अब माइग्रेशन कई कारण से होती है। पहले जनरली माइग्रेशन को माना जाता था कि ये किस कारण से हो रही है, वायलेंस की वजह से या कन्फ्लिक्ट की वजह से हो रही है, ओके, या लोग जॉब की सर्च में माइग्रेशन कर रहे हैं, या लोग बेहतर एक लिविंग स्टैंडर्ड, एक बेहतर क्वालिटी लाइफ के लिए माइग्रेशन कर रहे हैं। जैसे बहुत सारे इंडियंस जाके यूरोप में जाकर बस जाते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं। अब नए एंगल से आजकल माइग्रेशन जो रिफ्यूजीज़ हैं उसमें कह, कहा जा रहा है कि एक नया एंगल ऐड करो, दैट इज़ इन्वायरमेंटल रिफ्यूजीज़, कि इन्वायरमेंटल डेग्रेडेशन से, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम की वजह से भी माइग्रेशन हो रहा है। तो प्रॉब्लम रेगुलर है माइग्रेशन, रिफ्यूजीज़, बट हमने इसको नए एंगल से इंटरोगेट किया, वो है इन्वायरमेंटल डायमेंशन से। तो ये आपका क्या है, रिलेशनल टर्न हो गई। तो इस तरीके से ओवरऑल जो कंसेप्चुअल डेप्थ है उसको मल्टी फैसेटेड बनाने की यहाँ पर एफर्ट्स किए गए, जोर दिया गया। तो एक बेसिक मीनिंग समझ में आई आपको कि what is relational turn in international relation. थोड़ा सा और हम डीप में जाते हैं इसे समझने के लिए, जो रिलेशनल टर्न है International Relation में, तो मैं बार बार एक टर्म यूज़ कर रही हूँ, एटॉमिस्टिक अंडरस्टैंडिंग। तो रिलेशनल टर्न International Relation में चैलेंज करता है किसको, ओल्ड स्टाइल को। हमने देखा ना ओल्ड स्टाइल ऑफ जो अंडरस्टैंडिंग द International Relation या old style of research in international relation, इस तरीके से। ओके, तो इसने जो जो रिलेशनल टर्न है इसने चैलेंज किया इस ओल्ड स्टाइल को जो एटॉमिस्टिक अंडरस्टैंडिंग को फोकस करती थी, प्रोड्यूस करती थी। जो भी रिसर्च प्रोड्यूस किया जाता था International Relation में वो एटॉमिस्टिक अंडरस्टैंडिंग से होता था। जैसे कि स्टेट सेंट्रिक, हम सिर्फ स्टेट्स के बीच के रिलेशन को स्टडी करते थे। जैसे हम डिप्लोमेसी कर रहे हैं तो वो स्टेट के बीच का, हम नॉन स्टेट actors को ओवरलुक करते थे, इग्नोर करते थे। तो ये एटॉमिस्टिक अंडरस्टैंडिंग हो गया। या फॉर एग्जांपल माइग्रेशन या पावर को हम ट्रेडिशनल तरीके से समझते थे, तो ये एटॉमिस्टिक अंडरस्टैंडिंग हो गया। जब हम इसमें न्यू एंगल्स ला देंगे ना, कुछ और मल्टी, जो मल्टीलेटरल डायमेंशंस हैं, मल्टीपल डायमेंशंस हैं, उनको इंक्लूड कर देंगे, तो ये एटॉमिस्टिक नहीं रहेगा, ये प्लूरलिज्म हो जाएगा। तो एक तरीके से आपके relational turn in international relation में अटेम्प्ट किया गया to integrate the other ways of knowing into the discipline. मतलब हमने International Relation को एक प्लूरल डिसिप्लिन बनाने की कोशिश की, दूसरे तरीके हैं जो International Relation को समझने के, पढ़ने के, रिसर्च करने को, उसको इंटीग्रेट किया गया। ओके, तो रिलेशनैलिटी में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि जैसे जो फिनोमिनाज हो रहे हैं, जैसे वॉर है, कन्फ्लिक्ट है, ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो ये क्या है, इनमें प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर इनके बीच में इंटरलिंक्ड है। ये इंटरलिंक्ड है, कोई भी चीज़ आइसोलेशन में एडजस्ट नहीं करती है। ओके, रिलेशनैलिटी में ये, ये इस चीज़ पे जोर दिया गया कि भाई जो भी फिनोमेना हो रहा है International Relation में, ये, ये प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर का को एग्जिस्ट है और इनमें कांस्टेंट एक्सचेंज होता है और ये कॉम्प्लीमेंटेरिटी को फोकस करते हैं। ओके, तो अगर मान लीजिए आप वॉर या you can say that climate change, climate change को अभी प्रेजेंट से जोड़कर देखो और प्रेजेंट पर्सपेक्टिव से इसे आ, एक तरीके से डिस्क्राइब करो या समझने की कोशिश करो, तो ये गलत है अकॉर्डिंग टू रिलेशनल टर्न। यहाँ पर क्लाइमेट चेंज को आपको समझना है तो आपको पास्ट में भी जाना होगा, पास्ट में जो कंट्रीज़ की एक्टिविटीज़ हैं उसे समझना होगा, फ्यूचर में क्या होने वाला है, ये सब इंटरकनेक्ट करके आपको पढ़ना होगा, समझना होगा या रिसर्च करना होगा। ओके, तो इन शॉर्ट अगर मैं समराइज करूँ जो अभी तक मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, तो रिलेशनैलिटी या relational turn in international relation क्या है, एक ऑन्टोलॉजिकल शिफ्ट था या ऑन्टोलॉजिकल स्टार्टिंग पॉइंट था, एक, एक नए डायमेंशन, एक नए अंडरस्टैंडिंग की, अ, का शुरुआत होती है यहाँ पे। ऑन्टोलॉजिकल क्या है? ऑन्टोलॉजिकल एक मतलब it is a study of being.
राइट। एक तरीके से नॉलेज की ब्रांच है जिसे हम मेनली कहते हैं स्टडी ऑफ बीइंग। अब स्टडी ऑफ बीइंग आपको थोड़ा टफ लग रहा होगा समझना, तो जो ऑन्टोलॉजिकल बेसिकली यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम इंक्वायरी करते हैं। जैसे कि International Relation में हम कंट्रीज के बीच के रिलेशनशिप को इंक्वायरी करेंगे। इंक्वायरी भाई कैसे कैसे कंट्रीज इंटरैक्ट करती हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं इनको, इनके बिहेवियर को शेप करने पे, इनके उद्देश्य क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, इनके नेशनल इंटरेस्ट क्या हैं, ये सारी चीज़ें हम इंक्वायरी करेंगे ना कि भाई जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया और यूएसए के बायलेटरल रिलेशंस इस समय काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं, तो आप इंक्वायरी करोगे कि क्यों हो रहे हैं, क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, क्या कॉन्सिक्वेंसेस आने वाले हैं, इंडिया के लिए कैसे बेनिफिशियल है, यूएसए के लिए कैसे बेनिफिशियल है, या जियोपॉलिटिक्स में इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आप एक तरीके से क्या कर रहे हो, इंक्वायरी कर रहे हो, एग्जामिनेशन कर रहे हो, कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। तो ऑन्टोलॉजिकल क्या होता है, एक इंक्वायरी या एग्जामिनेशन है, स्टडी ऑफ बीइंग है। तो जो रिलेशनैलिटी है या रिलेशनल टर्न है, ये एक ऑन्टोलॉजिकल स्टार्टिंग पॉइंट था। किस चीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट? जहां पर International Relation में कई कई तरीके से जो, जो अदर फॉर्म ऑफ नॉलेज है उनको कल्टीवेट करने की कोशिश की जाती है, मल-, मतलब कि इसे मल्टीफैसेटेड बनाया जाता है या you can say that कि प्लूरल बनाया जाता है। जो अदर फॉर्म ऑफ नॉलेज है कल्टीवेशन के उसको भी इंक्लूड करने की कोशिश की गई। इसी तरीके से अदर इफेक्टिव वेज यहाँ पर लोकेट किए गए जिससे कि जो कॉम्प्लेक्सिटी है International Relation की फील्ड में उसे हम और इफेक्टिव वे पे डील कर पाएँ। भाई International Relation और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स इतना सिंपल नहीं है कि जितना दिखता है। तो ये जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ है इसको हम इफेक्टिव वे पे समझ सकें, डील कर सकें, इसके और नए-नए तरीके यहाँ पर खोजे जाने लगे। ओके, समझ में आया ये चीज़? तो ये हो गया अभी का हमारा ये। अब मैं थोड़े से कुछ एग्जांपल्स दूंगी जो आप यहाँ पर, अ, एक्सप्लेन कर सकते हो या बेटर समझ सकते हो। जैसे हमने पढ़ा था कि रिक्राफ्ट करना है ट्रेडिशनल कंसेप्ट को, तो जैसे मैंने ऑलरेडी बताया था डिप्लोमेसी। अब डिप्लोमेसी में आपके भी बहुत सारे कल्चरल डिप्लोमेसी आ जाता है, राइट, कि हम कल्चर को या जो हमारा वैल्यू सिस्टम है उसको हम डिप्लोमेसी के रूप में इस्तेमाल करते हैं। जैसे इंडिया और हम इंडिया का एग्जाम्पल लें यहाँ पर, और जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं, right, south east Asian countries, यहाँ पे आपको पता है कि बुद्धिज़्म बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता है। अब इंडिया बुद्धिज़्म का होम रहा है, तो बुद्धिज़्म को हम एक एज अ पार्ट कंसीडर करते हैं। जैसे चाहे हम भूटान के साथ बायलैटरल रिलेशन बना रहे हो या other south east Asian countries के साथ रिलेशन बना रहे हो, तो ये क्या है, हमने डिप्लोमेसी जो सिंपली एक तरीके से निगोशिएशंस डिबेट होता था, हम उसको और ब्रॉड कर रहे हैं इस कंसेप्ट को, हम रिक्राफ्ट कर रहे हैं ट्रेडिशनल कंसेप्ट को। इसी तरीके से पावर का मैंने कंसेप्ट बताया आपको कि हार्ड पावर, देन आपका सॉफ्ट पावर, देन आपका यहाँ पर स्मार्ट पावर, आजकल एक नया कंसेप्ट चला है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई। इसी तरीके से राइट्स का, तो पहले राइट्स को हम क्या देखते थे, जैसे कि civil rights, okay, economic rights, फिर धीरे धीरे हमने सोशल राइट्स की डिमांड करी, ओके, कि वुमेन एम्पावरमेंट, जेंडर इक्वालिटी या ब्लैक के जो राइट्स हैं वो, इन सब चीज़ों को। इसके बाद से ह्यूमन राइट्स आप देखेंगे, ह्यूमन राइट्स हमने कंसीडर करना शुरू किए। तो राइट्स को भी हम नए नए तरीकों से एक्सप्लेन कर रहे हैं। अब हम रेगुलर प्रॉब्लम्स को एक तरीके से नए एंगल से एक्सप्लेन करना, माइग्रेशन मैंने ऑलरेडी आपको रिफ्यूजीज़ बता दिया है कि किस तरीके से हम इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन की वजह से हो रहे माइग्रेशन को भी एक एक अलग क्लास बनाने की बात की जा रही है कि उसे भी रिफ्यूजीज़ के रूप में एक्नॉलेज किया जाए। डिमांड ये हो रही है कि इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन से जो भी लोग माइग्रेट कर रहे हैं अदर कंट्रीज़ में, उन्हें भी रिफ्यूजीज़ का दर्जा दिया जाए, एक इन्वायरमेंटल रिफ्यूजीज़ वहाँ पर उनको एक कैटेगरी बनाई जाए। तो एक तरीके से रेगुलर प्रॉब्लम को हम नए एंगल से डिफाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो। तो आई होप कि यहाँ से रिलेशनल टर्न है जो International Relation में, वो आपको समझ में आया गया, बेसिक कंसेप्ट समझ में आ गया कि रिलेशनल टर्न्स है कि भाई हम ओल्ड स्टाइल को न्यू स्टाइल देंगे और न्यू स्टाइल हमारी क्या रहेगी, इसमें मल्टीपल डायमेंशंस होंगे, मल्टीपल डायमेंशन से हम मल्टीपल तरीके से नॉलेज को गेन करेंगे। मल्टीपल, भाई कोई प्रॉब्लम है उसको मल्टीपल डायमेंशन से देखने की कोशिश करो, ना कि सिर्फ एटॉमिस्टिक वे पे, एक डायरेक्शन से नहीं। ओके, अब इसका फ़ायदा International Relation में जो रिसर्च थे इसको भी मिला। आप देखोगे कि हर चीज़ के नए कंसेप्ट, नए जो जो ओल्ड कंसेप्ट थे, जो जो ट्रेडिशनल कंसेप्ट थे, उनको नए तरीके से डिफाइन किया गया। आप देख लो डेमोक्रेसी को, डेमोक्रेसी एक ट्रेडिशनल कंसेप्ट था, इसको नए नए तरीके से किस तरीके से डिफाइन किया गया। मार्क्सिज्म को नए नए तरीके से, नियो मार्क्सिज्म, लिबरलिज्म के बाद रियलिज्म, नियो रियलिज्म, ये सारी चीज़ें आई ना, तो ये नए तरीके से डिफाइन करना। तो अगर हम की फीचर्स की बात करें relational turn in international relation में की फीचर्स, तो सबसे इंपॉर्टेंट आता है इंटरकनेक्टेडनेस। मतलब इंटरकनेक्टेडनेस का मतलब ये है कि जो वेरियस फैक्टर्स हैं, वेरियस actors हैं, वेरियस फिनोमिनाज हैं, उनके बीच में इंटरकनेक्शन फाइंड आउट करो। कोई भी चीज़ आइसोलेशन में नहीं होती है, कोई भी चीज़ को आइसोलेशन में स्टडी नहीं कर सकते हो आप। इंटरकनेक्शन, तो एक एक International Relation एक तरीके से कॉम्प्लेक्स वेब ऑफ रिलेशनशिप है। रिलेशनशिप पॉलिटिकल भी हो सकती है, पॉलिटिकल फैक्टर्स से भी मोटिवेटेड हो सकती है, इकोनॉमिक फैक्टर से मोटिवेटेड हो सकती है, कल्चरल फैक्टर से मोटिवेटेड हो सकती है, सोशल फैक्टर से मोटिवेटेड हो सकती है। ओके, तो ये कॉम्प्लेक्स वेब ऑफ रिलेशनशिप को फोकस करना है, जिसमें हमें actors, non state actors, various institutions, इन सबको साथ में लेकर स्टडी करना है।
ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ actors पे फोकस कर रहे हैं और हम पॉलिटिकल डायमेंशन पर फोकस कर रहे हैं केवल। गेटिंग इट? तो ये इंटरकनेक्टेडनेस का कंसेप्ट समझ में आ गया। Power in relations, relational turn basically challenge करता है traditional understanding of the power, जहां पर ये बात की गई थी कि भाई जो पावर है ना वो इंडिविजुअल actors जो हैं, जो कंट्रीज हैं उनके पास है। तो जो रिलेशनल टर्न से ये फाइंड आउट करने की कोशिश की गई कि जो भाई पावर है ना ये रिलेशनल है, सिर्फ actors ही नहीं पावर को एंजॉय करते हैं यहाँ पर, सॉरी जो इंडिविजुअल जो स्टेट actors हैं, ओके, जो स्टेट actors क्या हैं, जो कंट्रीज हैं डिफरेंट, ओके, ये तो ये सिर्फ पावर को एंजॉय नहीं करते बल्कि बल्कि यहाँ पे मल्टीपल actors हैं, जैसे कि नॉन स्टेट actors भी हैं, जिसमें आ जाते हैं आपके NGOs, civil societies, individuals groups आ जाते हैं, एमएनसीज आ जाती हैं, इनके पास भी बहुत ह्यूज पावर होती है। तो जो पावर है ना वो डायनामिक कंसेप्ट है और इन पावर को हम सिर्फ स्टेट को पॉइंट ऑफ व्यू में रख के नहीं पढ़ेंगे, हमें इन कंट्री इन, इन जो नॉन स्टेट actors हैं इनके साथ ये पावर शेयरिंग कैसे कर रहे हैं, पावर प्रभावित कैसे हो रही है, ऐसे पढ़ना है। तो power in relation not in isolation, ये ध्यान रखना है। इसके बाद से एजेंसीज और स्ट्रक्चर की बात करें तो रिलेशनल टर्न में इस बात को रिकॉग्नाइज किया गया कि भाई एजेंसीज और इन, इन जो स्ट्रक्चर्स हैं इनके बीच में एक रिलेशनशिप है। अब एजेंसीज क्या है? एजेंसीज मतलब जो, जो actors हैं, जो आपके स्टेट कंट्रीज हो गई ये सारी, स्ट्रक्चर्स मतलब होते हैं various norms, institutions and discourse. ये तो एजेंसी और स्ट्रक्चर के कंसेप्ट में रिलेशनल टर्म्स ने ये रिकॉग्नाइज किया कि भाई जो actors हैं ना ये नहीं नॉर्म्स एंड इंस्टीट्यूशंस, मतलब actors के द्वारा ही नॉर्म्स या इंस्टीट्यूशन को प्रभावित नहीं किया जाता। कई बार ऐसा होता है कि नॉर्म्स एंड इंस्टीट्यूशन भी actors के बिहेवियर को शेप करते हैं। जैसे आप आइडेंटिटी का कंसेप्ट पढ़ेंगे, राइट, इसके बाद से आप, आप जो आइडियोलॉजी का कंसेप्ट पढ़ेंगे, वेरियस नॉर्म्स का कंसेप्ट पढ़ेंगे, तो आइडियोलॉजी के आधार पर भी actors का बिहेवियर चेंज होता है, शेप होता है। ओके, तो एक तरीके से मेरा कहना यहाँ पर ये है कि जो रिलेशनल टर्म्स है इसने क्या रिकॉग्नाइज किया कि जो एजेंसी मतलब जो actors और स्ट्रक्चर्स, जो नॉर्म्स, इंस्टीट्यूशन एंड डिस्कोर्स हैं, ये दोनों ही एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं और इन्फ्लुएंस होते हैं। They both shape and are being shaped by the relational dynamics between the actors. Okay, next फीचर्स क्या है? नेटवर्क्स एंड कॉम्प्लेक्स सिस्टम्स। तो रिलेशनल टर्म्स में इस बात पर जोर दिया गया कि भाई हमें नेटवर्क्स एंड कॉम्प्लेक्स सिस्टम जो है ग्लोबल पॉलिटिक्स का, उसको समझने की ज़रूरत है। ये इतना सिंपल नहीं है जितना कि जितना कि हमें लगता है। तो जो इंटरनेशनल या ग्लोबल पॉलिटिक्स में जो ये नेटवर्क्स ऑफ रिलेशनशिप है ना, इसके बहुत सारे वेरियस फॉर्म्स हैं, such as alliances, trade networks, social networks हैं। ये सिर्फ पॉलिटिकल नेटवर्क्स नहीं है कि कंट्रीज़ के बीच में बायलैटरल रिलेशंस चल रहे हैं। आजकल आप देखोगे पीपल टू पीपल कंटेक्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। हमारी इंडियन गवर्नमेंट में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर जो पीएम मोदी हैं, वो कहीं पर भी जाएंगे आप देखोगे इंडियन कम्युनिटी के साथ ज़रूर इंटरेक्ट करते हैं। आपने आ, आ, उनकी मोस्ट ऑफ द विजिट में देखा होगा कि वो जिस भी देश में विजिट के लिए गए हैं वहाँ पर वहाँ की इंडियन कम्युनिटी के साथ में ज़रूर उन्होंने इंटरेक्ट किया है। तो ये क्या है, एक तरीके से सोशल नेटवर्क्स है। तो अलायंसेस ऐसे नहीं है कि इंडिया और यूएसए के बीच में अलायंस है, हमारे जो लोग हैं उनके बीच में भी अलायंसेस हैं, एक नेटवर्क्स है। ओके, तो ये नेटवर्क्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं पावर को डिस्ट्रीब्यूट करने पे, एक्सरसाइज करने पे। कल को यूएसए में अगर कोई इंडिया को इंडिया को ज़रूरत है किसी चीज़ की, तो यूएसए में जो इंडियन कम्युनिटी रह रही है वो सपोर्ट करेगी ना इंडिया के फेवर में इस चीज़ को लेकर। तो ये नेटवर्क्स एंड कॉम्प्लेक्स सिस्टम को समझने की ज़रूरत है। आजकल आप देखोगे जैसे कि क्वाड का एग्जांपल दे सकते हो आप कि क्वाड का फॉर्मेशन जिसमें यूएसए भी मेंबर है, इंडिया। मुझे कमेंट करके बताइए क्वाड के मेंबर्स कौन-कौन से हैं। तो ये सारे अलायंसेस का आप एग्जाम्पल्स यहाँ पर दे सकते हो। नॉन स्टेट actors एक और इम्पॉर्टेंट की फीचर्स है। तो रिलेशनल टर्म्स में टर्न रिकॉग्नाइज करता है significance of the non state actors, क्योंकि ओल्ड स्टाइल में क्या था, स्टेट सेंट्रिक था, स्टेट actors को केवल वहां पर इंपॉर्टेंस दी जाती थी। बट रिलेशनल टर्म्स ने नॉन स्टेट actors की सिग्निफिकेंस को भी हाईलाइट किया और यहाँ पर बा-, इस बात को जोर दिया गया कि भाई हमें स्टेट सेंट्रिक फोकस या अप्रोच से बियॉन्ड जाने की ज़रूरत है और जो ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशंस हैं, जो एनजीओज हैं, जो सिविल सोसाइटीज़ हैं, जो अक्रॉस द बॉर्डर ऑर्गेनाइज हो रही हैं, काम कर रही हैं, फंक्शन कर रही हैं, उनको भी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। ओके, ये नॉन स्टेट actors का हो गया। Then identity and recognition, relational terms ने इस बात को हाईलाइट किया कि भाई आइडेंटिटी, रिकॉग्निशन, सोशल नॉर्म्स, इनका भी बहुत ज़्यादा रोल होता है actors के बीच में रिलेशनशिप को शेप करने पे। अब आइडेंटिटी कुछ भी हो सकती है, नेशनल हो सकती है, एथनिक हो सकती है, सोशल इफेक्ट्स, कोई भी एथनिक हो सकती है। जैसे मान लीजिए वेस्टर्न कंट्रीज जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो अपना एक कल्चर मानते हैं, उनकी अपनी एक आइडियोलॉजी है, फॉर एग्जांपल कैपिटलिज्म।
उसी तरीके से जो जब आपने कोल्ड वॉर के दौरान देखा था यूएसएस सॉरी यूएसए का जो यूएसए लेड ग्रुप था वो कैपिटलिज्म को सपोर्ट कर रहा था, उनकी ये आइडियोलॉजी थी। दूसरी तरफ यूएसएसआर था जो कम्युनिज्म को सपोर्ट कर रहा था, ये उनकी आइडियोलॉजी थी। तो ये आइडेंटिटी के आधार पर क्या था, एक ग्रुपिज्म बना, आइडियोलॉजी के आधार पर ग्रुपिज्म बना हुआ था। आइडेंटिटी के आधार पर जैसे मुस्लिम कम्युनिटी हो गई, वो आपस में एक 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 तरीके से यूनिटी बनाकर चलते हैं। तो ये किसी भी तरीके से आइडेंटिटी जो है वो नेशनल बेस्ड हो सकती है, एथनिक बेस्ड हो सकती है, लैंग्वेज बेस्ड हो सकती है, रिलीजन बेस्ड हो सकती है, कोई भी किसी भी तरीके से। तो यहाँ पर रिलेशनल टर्म्स ने कहा कि भाई हमें इसके रोल को, जो ये आइडेंटिटी एंड रिकॉग्निशन है, इसके रोल को इम्पोर्टेंस देनी होगी। और जब हम International Relation में कंसेप्ट एंड एंड जो जो प्रॉब्लम्स है उसको समझते हैं, डिफाइन करते हैं, स्टडी करते हैं, तो हमें इस चीज़ को इग्नोर नहीं करना चाहिए। ये क्रूशियल होता है अगर आपको एक एक कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग रखनी है किसी भी मुद्दे की तो। ओके, तो यहाँ से आपको ये पता चला इन की फीचर्स से कि भाई अब हम International Relation में जब हम कंसेप्ट को राइट या कोई प्रॉब्लम्स को डिफाइन करेंगे तो उसमें मल्टीपल फैक्टर्स से हमें उस प्रॉब्लम को देखना है, मल्टीपल फैक्टर्स या मल्टीपल डायमेंशन से हमें कंसेप्ट्स को डिफाइन करना है। समझ में आ गया? तो रिलेशनल टर्म्स एक तरीके से IR में एक न्यू शिफ्ट को ऑफर करती है, जहां पर हम ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंडरस्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग को मल्टीपल डायमेंशन से देखते हैं। ओके, और इसने स्टेट सेंट्रिक या जो ट्रेडिशनल स्टाइल था उसको चैलेंज किया और यहाँ पर इंटरकनेक्टेडनेस या पावर डायनेमिक्स को यहाँ पर सिग्निफिकेंस दिखाया कि किस तरीके से इंटरनेशनल आउटकम्स शेप होते हैं, इसके पीछे मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं। तो ये था रिलेशनल टर्म्स। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके फीडबैक ज़रूर दीजिएगा guys, and please please channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे, आप में से बहुत सारे लोग मेरे वीडियोस देखते हैं बट चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बहुत डिसअपॉइंटिंग है गाइस। आप मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए ज़रा एक बार, मतलब आप मेरी जगह खुद को रख कर देखिए कि आप इतना हार्ड वर्क करें और आपको सब्सक्राइब करने में कोई कॉस्ट नहीं लगती है ना, तो please do it guys, it's a humble request. और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, इससे मुझे सपोर्ट मिलेगा। एंड इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करना, उसकी लिंक इस वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, शायद इस स्लाइड में भी दिख रही होगी कहीं पे, उससे भी फॉलो कर सकते हैं आप, तो जहाँ पर आप डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं मेरे साथ। तो ये था आज का डिस्कशन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep learning, keep exploring.